असलाम लीकुम फ्रेंड्स देखिए मैंने आपके लिए नए डिजाइन लेकर आई हूँ स्लीव का और यह देखिए स्कॉयर शेप में मैंने यह फ्यूजिंग काटी है और आपने इसको जो है ना ट्राइंगल शेप में जो है ना इस तरी से चपका देना आएगा यह आपके इस तरह से भी आप रखना चाहें आप उस तरीके से रख सकते हैंगे कोई मसला नहीं है ठीक है आपने बस इसको चुपका देना है वन बाइवन यह मैं थ्री लूँगी स्कॉयर यह देखिए मैंने यह चुपका दिया है और अब मैं इसको सेंटर से कट कर दोंगी यह तीनों स्कॉयर्स को मैं सेंटर से कट करूँगी एक छोटा सा पहले टक लगा के और उसके बाद जह है इसको पूरी जहनक इसको मैं कट करूँगी और कट हुआ हुआ जरूर देखिएगा इसलिए कि आपने आपको वीडियो समझ में नहीं आएगी ठीक है देखिए यह मैंने यह कट किया है इस तरीके से आपको भी कट करना है और इसके कोने उठा कर और इसको इस तरी से प्रेस करके जो है इसको आपने चुपका देना है और बहुत ही फिनिशिंग के साथ चुपकाईएगा कोई धागा नहीं दिखना चाहिए वरना यह बिल्कुल भी अच्छा ने लगेगा इसमें जरा भी फिनिशिंग नहीं होगी इसलिए इसको आप बहुत अच्छे तरीके से चुपका दीजे इस तरी से बिल्कुल यह दे अब यह च्यवक कर है और दाना पूल में तीनियों चारूं जो कौर्नर गा दूंगी और नकी यह कारन वपर लगा दूगी और यह देखिए इस तरीके से यह फूल लगेंगे कि इनको इस तरह से बिलकुल finishing से आपने बिलकुल उपर की साइट से बिलकुल front साइट से sleeves की आपने इसको लगा के देखना है यह देखिए यह बिल्कुल इस तरीके से लगेंगे आपने यह लगा दिया अब मैं स्लीप्स की बॉटम पे जो है मैं बेल लगा दूंगी यह देखिए मैंने बेल लगाई यह बिल्कुल इस तरह से देखिए हमारा कितना खुबसूर्ण डिजाइन तयार हो गया है और जो है उम्मीद है कि आपको ये नया डिजाइन मेरा पसंद आया होगा और मेरी कल वाली वीडियो भी ज़रूर देखिएगा जो मैंने स्क्लीप्स की डाली है और जो है मेरी वीडियोस को लाइक कीजेगा प्लीज और सब्सक्राइब कीजेगा और आप बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजेगा क्योंकि उससे आपको मेरी नई वीडियोस को पता चलेगा थैंक यू, अलाह आफिज